Hello everyone, welcome back to your own channel market analysis. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं nifty 50 और banknifty के क्या कुछ लेवल्स आगे चल के हमें देखने को मिल सकते हैं, किस तरीके से जो है हम आगे चल के ट्रेड इनमें ले सकते हैं। एंड इसके अलावा हम बात करने वाले हैं कुछ बेहतरीन स्टॉक्स जिनमें एक अच्छा खासा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। तो बने रहिएगा इस वीडियो पे एंड तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों nifty 50 के बारे में। nifty 50 आप देख सकते हैं दोस्तों, जैसे ही इस ट्रेंड लाइन का यहाँ पे ब्रेकडाउन हमें देखने को मिलता है, एक शार्प फॉलिंग यहाँ पे हमें दिखाई पड़ती है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमने क्या देखा, इस जोन में जो है यहाँ पे कंसोलिडेशन होते हुए नजर आया। जैसा कि मैंने आपको लास्ट टू लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि जब मार्केट एक बड़ा मूवमेंट दे देती है तो उसके बाद उसका कंसोलिडेशन करना लाजमी है। तो उस कंसोलिडेशन में आपने कभी भी कोई भी एंट्री नहीं लेनी होती है अगर आप एक अच्छे ऑप्शन बायर हैं, ठीक है। अगर आप ऑप्शन सेलर हैं तब तो आप ले सकते हैं, नो इशू, बट अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो इस जोन में आपको एंट्री बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि इसमें क्या होता है, प्रीमियम डीके होता है। ओके, तो दोस्तों ये वाले जो लेवल्स हैं आप देख सकते हैं 21,820 का लेवल ऊपर की तरफ में और नीचे रहेगा 21,660 का। जब तक इस जोन में ये चल रही है आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है अगर आपको सचमुच में प्रॉफिटेबल होना है, ठीक है। उसके बाद जिस भी साइड में ये निकलना स्टार्ट करती है, मान के चलो ये कल के दिन जो है यहीं पे कंसोलिडेशन करती रह जाए और हो सकता है परसों यहाँ पे जो है ब्रेकआउट देने लगे या फिर ब्रेकडाउन देने लगे, तो हमें एक छोटी सी एंट्री यहाँ पे लेनी है और एक ये वाला टारगेट या फिर ऊपर की तरफ में ये वाला टारगेट आपको इजीली दिखाई पड़ सकता है। ऊपर की तरफ में 22,000 के लेवल्स और नीचे की तरफ में 21,480 के लेवल्स आपको इजीली दिखाई पड़ सकते हैं। बट दोस्तों यहाँ पे क्या है कि टाइम स्पेंड करने दो थोड़ा सा, उसके बाद जो मोमेंट आएगा वो ज़बरदस्त मोमेंट होगा इस तरीके का, ठीक है। वो नीचे की तरफ भी मिल सकता है आपको। सिमिलर दोस्तों bank nifty की अगर मैं बात करूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे bank nifty ने जो है टॉप लगाया था, उसके बाद इसमें एक गिरावट आई और 46,200 से वापस से यहाँ पे जो है एक शार्प सेलिंग हमें नजर आई यहाँ पे, ठीक है। जैसे ही हमारे लेवल्स जो मैंने आपको बताए थे 44,980 के, उसको जैसे ही इसने टच किया तो वापस से क्या हुआ, शॉर्ट कवरिंग आई है और वापस प्राइस जो है 45,700 के आसपास इसने जो है क्लोजिंग दी है। अब आगे देख लेते हैं क्या कुछ प्रोडिक्शन रह सकती है। देखिए दोस्तों इसने जो है अपना जो ये गिरावट हुई थी इसका ऑलमोस्ट 50 से 60% कवर अप कर चुकी है ये बाइंग साइड में। तो अब हमने क्या देखना है, देखो कल के दिन आपको एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है, अगर bank nifty इसी जोन के आसपास ओपन होती है, ठीक है, और वापस क्या करती है ऊपर की तरफ चलने स्टार्ट कर देती है, 45,900 का एक रेजिस्टेंस है, यहाँ पे आपको नज़र रखनी है। यहाँ पे कोई भी आपको शूटिंग स्टार टाइप की कैंडल मिल जाए या कोई भी बियरिश इनगल्फिंग कैंडल मिल जाए, उसके ब्याह पे आप जो है यहाँ पे सेलिंग कर सकते हैं। उसके बाद क्या देखने को मिलेगा आपको, वापस से जो प्राइस है इस ट्रेंड लाइन के आसपास आता हुआ नजर आएगा। अगर इस ट्रेंड लाइन को ये यहाँ पे ब्रेक कर देता है तो वापस से आपको गिरावट देखने को मिल सकती है, 45,300 तक के लेवल्स इजीली दिखाई पड़ सकते हैं।
एंड दोस्तों अगर नीचे गैप डाउन अगर आपको इस जोन में कहीं पे भी मिलती है तो आपको ध्यान रखना है नीचे की तरफ में 45,300 के लेवल्स ब्रेक करते ही वापस से ये वाले लो आपको इजीली नज़र आ सकते हैं। अगर इसी जोन में कहीं पे भी ओपन होती है तो पहले कंसोलिडेशन करेगी, उसके बाद देखेंगे दोस्तों प्राइस एक्शन बनाने के बाद अगर वापस निकलेगी तो एक ज़बरदस्त शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिल सकती है। जैसे ये 45,900 को निकालेगी तो यहाँ पे एक ज़बरदस्त मोमेंटम आपको वापस से नज़र आ सकती है। इस पे भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। अभी मैं अगर इसकी पाँच मिनट की टाइम फ्रेम की बात करूं तो दोस्तों ये इस जोन के आसपास जो है क्लोजिंग दी है। अगर मान लो यहीं कहीं पे ओपनिंग मिलती है आपको, या फिर मान के चलो थोड़ा सा गैप अप ओपन मिलता है, ठीक है, होगा क्या, सीधा यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आएगी, ठीक है। उसके बाद प्राइस जो है अपने आप को इस लेवल तक लेके आ सकता है, ठीक है, जो कि ये ट्रेंड लाइन हमारी इस तरीके से ड्रॉ की हुई है। 45,500 तक के लेवल्स आपको यहाँ पे दिखाई पड़ सकते। अगर ये 500 के लेवल्स को यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाता है, फिर यहाँ पे गिरावट आएगी, तो वो आपको ये वाला टारगेट एंड सेकंड टारगेट ये वाला आपको फिर से दिखाई पड़ सकते हैं। इस पे भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं ना। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कुछ ऐसे बेहतरीन स्टॉक्स जिनमें आगे चल के एक अच्छा खासा मोमेंटम हमें दिखाई पड़ सकता है। सबसे पहला stock है दोस्तों एसीआई। आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त इसमें चार्ट पैटर्न मेरे को नजर आ रहा है दोस्तों। मेरे को बहुत ही अच्छा लगता है ये पैटर्न। I don't know कि आपको इसके बारे में नॉलेज है कि नहीं है, और अगर आपको है तो कमेंट करके मुझे बताइए कि कौन सा चार्ट पैटर्न यहाँ पे जो है बना हुआ है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बार बार इस प्राइस पे जो है रेजिस्टेंस ले रहा है, ठीक है, काफ़ी दिनों से, और ये है 682 मान सकते हैं हम, ठीक है। अभी प्राइस चल रहा है 639 के आसपास, ठीक है। आप देख सकते हैं कितनी बुलिश कैंडल के साथ में इसने आज जो है क्लोजिंग दी है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। अब अगर ये कैंडल, मैं कहता हूँ ये हैमर टाइप की कैंडल है, डाउन ट्रेंड के बाद ये बनी है, ठीक है। अगर ये हैमर कैंडल का एक्शन आपने देखना है तो यहाँ पे एक बुलिश कैंडल और बननी चाहिए, उसके बिहाफ पे आप जो है ट्रेड ले सकते हैं। First target is this one, और उसके बाद भी अगर ये ब्रेकआउट दे देता है यहाँ पे इस वाले जोन को, क्योंकि ये रेजिस्टेंस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, अगर ये ब्रेक करेगा तो ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे आगे चल के दिखाई पड़ सकता है, ठीक है। तो आप इसको अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं, क्या लॉजिक है इसके पीछे का, पूरा चार्ट आप देख सकते हैं। हर टाइम फ्रेम में आपको चेक करना चाहिए कि इस चार्ट में जो है क्या कुछ एनालिसिस छिपी हुई है। दोस्तों जितना ज़्यादा आप चार्ट स्टडी करोगे उतनी ही जल्दी आप चीज़ों को ऑब्जर्व करना स्टार्ट कर दोगे। नेक्स्ट ओके दोस्तों एफसीएल, आप देख सकते हैं इस लेवल के आसपास मैंने आपको स्टडी कराया था, थोड़ा सा मोमेंट इसने दिया बट इतना खास मोमेंटम ये जो दे नहीं पाया, वापस से ही आता है। और इस जगह के आसपास जो है यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखी है दोस्तों, यहाँ पे ये सपोर्ट लेता है अपना, ठीक है, वापस जाता है, फिर से सपोर्ट लेता है, यहाँ पे एक डब्लू पैटर्न फॉर्म करता है। डब्लू पैटर्न फॉर्म होने के बाद इसमें ज़बरदस्त तेजी हमें नजर आती है। लेकिन आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ में 386 पे है ना इसका एक वो है रेजिस्टेंस, अगर इसको ये सस्टेन कर लेता है, अब की बार इसको ब्रेक कर देता है तो ज़बरदस्त मोमेंटम हमें आगे चल के देखने को मिल सकता है।
तो इस पे आप नज़र बना के रख सकते हैं, अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। Last but not the least दोस्तों बजाज हिंदुस्तान, आप देख सकते हैं बहुत ही बुलिश पैटर्न यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है। एक्चुअली है क्या इसमें, एक अप ट्रेंड यहाँ पे चला हुआ है और आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ की हुई है। अगर ये दोस्तों 38 के लेवल्स को यहाँ पे सस्टेन कर जाता है तो आगे चल के मोमेंटम जो है कंटिन्यू भी हमें देखने को मिल सकता है। तो आप इसको जो है अपने एंड पे इसको स्टडी करें। एंड दोस्तों कहना चाहूँगा, अगर आपने किसी भी स्टॉक्स में बाई या सेलिंग करनी है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर लें, because this video only for education purpose. And दोस्तों लास्ट में कहना चाहूँगा, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें। Thank you so much, thanks for watching.